हेलो फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरी किचन में। आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही यूनिक सा केक, जो कि एक ही समय एक ही केक टिन में दो फ्लेवर में हम बनाएंगे। जी हाँ, एक होगा custard cake और दूसरा बच्चों का मनपसंद chocolate cake. तो यहाँ पर आपके समय की भी बचत होगी, आपकी मेहनत की भी बचत होगी और एक ही समय में बड़े भी खुश हो जाएंगे custard cake खा करके और बच्चे तो chocolate cake खाना पसंद करते ही हैं। और ऐसा भी नहीं है कि ये जो केक है ये सॉफ्ट नहीं बनेगा या इसका टेक्सचर सही नहीं होगा, इसकी सॉफ्टनेस भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो इस सीक्रेट रेसिपी को जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें और जानें कि एक समय में हम किस तरह से दो फ्लेवर के केक बना सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने ले लिया है मैदा। यहाँ पर मैदा जो है आपको एक कप तो लेना ही है, साथ ही साथ उसमें दो टेबलस्पून आप मैदा और ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पर टोटल मैदा हो गया one cup plus two tablespoon. इसके बाद हमें लेना है सवा चम्मच के करीब बेकिंग पाउडर। सवा चम्मच का मतलब है वन टीस्पून और साथ ही साथ वन फोर्थ टीस्पून, और इसके साथ ही वन बाई फोर टीस्पून हमें बेकिंग सोडा इसमें ऐड करना है। साथ ही साथ एक पिंच हम इसमें सॉल्ट भी ऐड करेंगे। ये सारे जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं इनको सब मिला करके आप अच्छे से छान लें और इन्हें अलग रख दें। इसके बाद जो थोड़ी सी ऊपर की प्रिपरेशन है वो हम कर लेते हैं, उसके बाद हम अपना बैटर रेडी करने की तरफ चलेंगे। तो यहाँ पर अब केक को गार्निश करने के लिए मैंने लिया है थोड़े से काजू के टुकड़े और थोड़ा सा इसमें टूटी फ्रूटी है। इसमें आप थोड़ा थोड़ा मैदा डस्ट कर दें और इसे मिला दें ताकि इसका जो टेक्सचर है वो थोड़ा सा ड्राई हो जाए और जब हम इसे केक में डालें तो ये बिल्कुल नीचे जा कर के सेटल ना हो जाए। तो ये हमने रेडी कर लिया। तो यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट है केक जिसमें हम बेक करने वाले हैं उस टिन को रेडी करना। अब यहाँ पर इसका जो तरीका है वो थोड़ा सा अलग है, आप थोड़ा सा इसे ध्यान से देखें। यहाँ पर मैंने छः इंच बाई छः इंच का एक केक टिन लिया है और इसके साथ ही एक बटर पेपर है। बटर पेपर जो है इसके साइज से डबल साइज का मैंने बटर पेपर लिया है। सबसे पहले आप जो केक टिन है उसे ग्रीस कर लें। बहुत थोड़ा सा तेल डाल करके आपको इसे ग्रीस करना है ताकि ये बटर पेपर जो है उसमें बिल्कुल चिपक जाए और वो हिले ना। तो यहाँ पर टिन को मैंने ग्रीस कर लिया। अब ये बटर पेपर मैंने ले लिया है, ये देख सकते हैं एक तरफ से खुला हुआ है और एक तरफ से जुड़ा हुआ है। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर जो टिन की जो ऊंचाई है हमारी, मतलब टिन का जो विड्थ है वो आप इस बटर पेपर से पहले नाप लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टिन की ऊंचाई जो है वो मैंने पेपर को फोल्ड करके मार्क कर लिया है। अब इसके बाद आपको पेपर को इस तरह से रखना है कि बीच में ये जो पार्टीशन है वो आपको नजर आए, जो कि एक्चुअली टिन की चौड़ाई है।
और दोनों साइड से ये जो बटर पेपर है वो इस तरह से फ्लैट नज़र आए। और इसे एज सच हमें इस टिन के अंदर रख देना है। तो अब आप देख सकते हैं टिन के अंदर जो बटर पेपर है वो आपको कुछ इस तरह से नज़र आएगा। बीच से एक वॉल जैसी आपको नज़र आएगी, पार्टीशन सा नज़र आएगा और दोनों साइड जो है उसमें भी आपको नीचे बटर पेपर बिछा हुआ नज़र आएगा। तो इसे थोड़ा सा हाथ से एडजस्ट करके बिल्कुल बीचों बीच कर लें। थोड़ा सा हो सकता है बैटर डालने पर ये एक केक थोड़ा बड़ा हो जाए या एक केक थोड़ा सा छोटा हो जाए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। केक हमारा बहुत ही अच्छे से बेक हो जाएगा, क्योंकि लिक्विड डालने के बाद आप उसे कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, लेकिन ये श्योर है कि दोनों लिक्विड आपस में मिलेंगे नहीं। तो ये बीच में पार्टीशन वाला हमने बटर पेपर रेडी कर लिया और इसे भी आपको इसी तरह से तैयार कर लेना है। तो ये हमारा केक टिन जो है बिल्कुल भी बैटर डालने के लिए रेडी है। अब हमें बैटर बना करके रेडी करना है। तो आइए सबसे पहले हम एक सॉसपैन ले लेते हैं और उसमें मैंने सबसे पहले हाफ कप तेल डाला है। एक्चुअली ये हाफ कप से थोड़ा सा कम है क्योंकि यहाँ पर हम दो से तीन टेबलस्पून फ्रेश मलाई भी डालेंगे और साथ ही साथ थ्री फोर्थ कप आपको इसमें पिसी हुई चीनी डालनी है। और इसमें ऐड करने के बाद अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको पेशेंस रखते हुए इसे अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि इसका एक क्रीमी टेक्सचर सा ना मिल जाए। इसमें करीब आपको दो से तीन मिनट पक्का लगेंगे। तो ये जो स्टेप है बहुत जल्दीबाजी में इसे ना करें, इसमें थोड़ा सा आप दो से तीन मिनट का टाइम दें और आराम से इसे विस्क करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चीनी और तेल का ये जो मिक्सचर था ये बिल्कुल क्रीम जैसा नज़र आ रहा है। हमें इसी तरह का टेक्सचर चाहिए इसमें। अब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे जो मैंने फ्रेश क्रीम की बात की थी वो। ये बिल्कुल ताज़े दूध की जो पहली मलाई जो जमती है ऊपर वो मैंने थोड़ा सा निकाल लिया था। ये करीब तीन टेबलस्पून है, इसे हम इसमें ऐड करके मिक्स कर देंगे। तो ये भी हमने अच्छे से मिक्स कर दिया। मलाई मिक्स करने के बाद आपको ये थोड़ा सा घी जैसा या क्रीमी जैसा नज़र आएगा, तो इसकी टेंशन बिल्कुल ना लें। अभी हम जब सूखे इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड करेंगे तो इसका टेक्सचर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया। इसके बाद आती है बारी ड्राई इंग्रेडिएंट्स की। ये भी हमने छान करके रख लिया है। ड्राई इंग्रेडिएंट्स के साथ ही साथ आप करीब एक कप अपने पास ठंडा दूध भी रखें। ठंडा मतलब रूम टेम्परेचर पे रहना चाहिए दूध, वैसा दूध आप अपने पास रेडी रखें, क्योंकि इस ड्राई इंग्रेडिएंट्स को ऐड करते करते हमें बीच में दूध भी इसमें ऐड करना है, ताकि साथ ही साथ हमें एक स्मूथ बैटर मिल जाए। तो यहाँ पर ये मैदा और जो बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, ये सब का मिक्सचर जो था वो यहाँ पर रेडी है छान करके। इसे हम तीन से चार बैचेस में इसमें डालेंगे और साथ ही साथ दूध ऐड करते हुए इसका बैटर रेडी करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पहला बैच इसमें डाल दिया है, साथ ही साथ इसमें दूध भी ऐड कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं कितना ये क्रीमी जैसा टेक्सचर हमें मिल रहा है इसे मिलाने से। इसी तरह से दूसरा बैच और तीसरा बैच भी डाल करके साथ ही साथ दूध डालते हुए इसका एक स्मूथ बैटर आप रेडी कर लें। नीचे जब बैटर हम गिरा रहे हों तो वो नीचे बैटर में जा करके मर्ज हो जाए, इस तरह का बैटर हमें तैयार करना है। अब इसमें फाइनली हम ऐड करेंगे half teaspoon vanilla essence. Vanilla essence को भी अच्छे से बैटर में आप मिक्स कर दीजिए।
अब हमारा जो बेसिक जो बैटर है वो हमारा रेडी हो गया है। अब चूंकि आज हम दो फ्लेवर में केक बना रहे हैं एक साथ, एक है custard cake और दूसरा है chocolate cake, तो ऑब्वियस है कि हमें, अ, custard cake के लिए कस्टर्ड पाउडर चाहिए होगा और chocolate cake के लिए chocolate पाउडर या कोको पाउडर चाहिए होगा। तो अब हम इस बैटर को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। एक और कोई गाढ़ा बोल ले लीजिए, उसमें आप इस बैटर को हाफ हाफ कर लीजिए और यहाँ पर दोनों ही बोल्स में आपको एक में तीन टेबलस्पून कस्टर्ड पाउडर डालना है। यहाँ पर मैं वेनिला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर डाल रही हूँ और दूसरे में आपको तीन टेबलस्पून कोको पाउडर डालना है। पहले आप पाउडर ऐड कर लीजिए, उसके बाद हम इसे मिक्स करेंगे। पाउडर डालते के साथ दोनों ही बैटर्स की जो कंसिस्टेंसी है वो फिर से थोड़ी थिक हो जाएगी। तो यहाँ पर थोड़ा सा और दूध डाल करके इसकी कंसिस्टेंसी को आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कस्टर्ड पाउडर वाला जो बैटर है उसे मैंने अच्छे से घोल लिया है। और यहाँ पर एक चीज़ और है, गैस पे मैंने बेक करने के लिए एक कढ़ाई भी चढ़ा दी है। अब यहाँ पर इस कस्टर्ड पाउडर वाला जो बैटर है उसे हम बहुत ही केयरफुली इस केक टिन में हाफ पोर्शन में डाल देंगे। तो ये अच्छे से मैंने डाल दिया इसमें। अब यहाँ पर हम जल्दी से chocolate वाला जो बैटर है वो भी रेडी कर लेते हैं और जो हाफ जो स्पेस बचा हुआ है उसमें हमें इस chocolate बैटर को डाल देना है। तो ये दोनों ही बैटर जो हैं बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अब आइए हम केक को गार्निश कर देते हैं जल्दी से। टूटी फ्रूटी जो है वो custard cake वाले साइड में डालिए और जो वाइट जो हमारे पास काजू के पीसेस हैं उसे आप chocolate वाले केक के साइड में डालिए। अब हमारी जो ये कढ़ाई है जिसमें हमें केक को बेक करना है वो भी बहुत गर्म हो चुकी है, क्योंकि दस मिनट पहले ही इसे मैंने गैस पे चढ़ा दिया था। इसके अंदर एक रिंग मैंने डाल दिया है और इसके ऊपर बहुत ही केयरफुली आप इस केक के टिन को प्लेस कर दीजिए। हो सकता है केक बेक होते समय इसका जो शेप है वो थोड़ा सा चेंज हो जाए, लेकिन दोनों ही केक बहुत ही परफेक्टली बेक होकर के रेडी होंगे। अब यहाँ पर इसे हमें करीब करीब पैंतालीस से लेकर के पचपन मिनट, पैंतालीस टू पचपन मिनट्स के लिए हमें इसे बेक करना है। उसके बाद आप चेक कर लें, अगर थोड़ा बहुत कच्चा रह जाता है तो आप इसे और पाँच से सात मिनट आप इसे बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर इसे किसी ऐसे प्लेट से ढक दें जो कि बिल्कुल इसके, अ, हीट को बाहर ना आने दे और इसके ऊपर कोई भारी सी चीज़ हो तो वो इसके ऊपर ज़रूर रख दें। तो यहाँ पर अब हमें लो फ्लेम पर इसे पैंतालीस से पचपन मिनट्स तक पकाना है। तो आइए फिर मिलते हैं हम थोड़ी देर बाद। तो फ्रेंड्स, ये जो केक है ये हमारा पचपन मिनट्स में बेक होकर के बिल्कुल रेडी हो चुका था, लेकिन मैं उस वक्त की रिकॉर्डिंग बाय मिस्टेक नहीं कर पाई। तो ये जो हमारा केक है ये मैंने बाहर निकाल दिया है और ये बिल्कुल भी ठंडा हो चुका है। नाइफ़ से हम देख लेंगे एक बार कि हाँ ये ठीक से अंदर से पका है या नहीं। तो आप नाइफ़ इंसर्ट करके ये इस चीज़ को चेक कर सकते हैं। देखिए ये बिल्कुल क्लीन निकल रही है नाइफ़, इसका मतलब ये केक जो है अंदर से बेक हो गया है। शेप थोड़ी सी ये कम ज़्यादा हो गई है, लेकिन इससे कोई इसके टेस्ट में फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आइए अब हम इसे निकाल लेते हैं और इसकी सॉफ्टनेस भी अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना सॉफ्ट ये हमारा केक बना है।
छूने से तो मुझे पता चल ही रहा है कि ये कितना सॉफ्ट है, लेकिन मैं काट करके इसके अंदर का जो टेक्सचर है वो भी दोनों ही केक का आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले हम custard cake को काट लेते हैं। तो आप देखिए इसका, इसके तो आप देख सकते हैं इसके पीसेस जो हैं बिल्कुल ब्रेड के जैसे लग रहे हैं। कितनी अच्छी इसमें जाली बनी है, कितना अच्छा ये स्पॉन्जी देखने से ही नज़र आ रहा है। तो इसका टेक्सचर जो है आप देख के ही जान सकते हैं कि ये कितना स्पॉन्जी और कितना सॉफ्ट बना है। तो आइए मैं एक पीस आपको दिखाती हूँ कि ये कितना आखिर सॉफ्ट है, इसका जो अंदर का जो टेक्सचर है वो कैसा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अच्छा ये बना है केक। बिल्कुल भी ये टूटा नहीं है या बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ये कच्चा रह गया है। बहुत ही अच्छा ये केक बना है, बहुत ही सॉफ्ट है। अब आइए हम यहाँ पर जो हमारा chocolate cake है उसे हम काट लेते हैं। तो यहाँ पर आप chocolate cake भी आराम से पास से देख सकते हैं किस तरह से इसकी जाली फॉर्म हुई है। बहुत ही अच्छा, बहुत ही सॉफ्ट ये भी केक बना है। एक ही समय में दोनों ही केक हमने कितने फटाफट हमने बेक कर लिया। हमें ना तो कोई एक्स्ट्रा टाइम लगा, बैटर भी हमारा एक था, सिर्फ हमें उसे आधा आधा करके अलग-अलग पाउडर हमें मिलाना था। और यहाँ पर जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है ट्रे की एडजस्टमेंट। आप जो बेकिंग ट्रे है उसे आप इसी तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। इवन गोल आपके पास अगर बर्तन हो उसे भी आप इस तरह से पार्टीशन उसका कर सकते हैं और आसानी से इस तरह से एक ही समय में दो तरह के केक आप बेक कर सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये जो नई टेक्निक थी दो तरह के केक बेक करने की, ये आपको पसंद आई होगी। तो इस लॉकडाउन के पीरियड में जब बच्चे बिल्कुल भी घर से बाहर नहीं जा पा रहे हैं और बाहर की चीज़ें भी हम बिल्कुल अवॉइड कर रहे हैं बच्चों को देना, तो इस लॉकडाउन के टाइम में आप ये केक ज़रूर बनाएंगे और बच्चे भी खुश हो जाएंगे और साथ ही साथ आपके घर के बड़े बूढ़े भी इस केक को ज़रूर एंजॉय करेंगे। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह की एक इनोवेटिव और सिंपल रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए thank you, good bye, take care.